C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तु थे भारत की नदियां श्रिंखला के अंतरगत कारिक्रम यमुना भाग चार यमुनोत्री हिमनद से यात्रा करती हुई यमुना अब दिल्ली तक आप पहुँची है हमारे देश की राजधानी दिल्ली समय के साथ साथ राजधानिया अपनी जगह अपना नाम यमुना के पश्चिन में बदलती रही जैसे तुगलकों की राजधानी तुगलकाबाद, शाह जहां की राजधानी शाह जहानाबाद, अंग्रेजों की राजधानी पहले कश्मीरी गेट और फिर राइसीना रिज दिल्ली में पहले की राजधानियों के अबशेश आज भी देखे जा सकते हैं अब दिल्ली और उससे आगे का यमुना का सफर शुरू होता है दिल्ली में दिन भर घूमते हुए हम ठक चुके थे शाम का समय था ओफिसों की छुट्टी हो चुकी थी वाहनों का न्दिरं तर तांता लगा था सडक पार करना कठिन हो रहा था शाम होते ही दिल्ली जगमगा उठी चारो ओर रोशनी से आखे चुधियाने लगी कुछ अजीब सा लग रहा था नयापन भी था बेरोखी भी हम सोच रहे थे कि क्या करें कहीं रुकने के जुगार बे थे हाँ हाँ दिन की ठकान से देर तक सोटे हमारा सफर जारी था हम राजघाट की और चल दिये राजघाट पर राश्ट रुपिता महात्मा गांधी की समाधी है वहाँ जाने की इच्छा हुई सामने देखा यमुना नदी अपनी गंदगी की बदहाली के साथ शक्ति स्थल्थ विजए घाट आदी स्थलों को छूती हुई चली जा रही थी सच मच यमुना में प्रदूशन की शुरुवात दिल्ली से ही होती है अनुमान है कि रोज लगभग 2000 लाख लेटर गंदा पानी और 132 मीटरिक टन रासाइनिक प्रदूशन यमुना में घुलता है प्रदूशित जल के कारण मचली वा अन्य जीव जन्तों कम दिखाई पड़ रहे थे पहले कभी यही यमुना जीवन से भरपूर हुआ करती थी और अब जीवन रहित हो गई है वाहरी विडंबना इसी हालत में यमुना ओखला पहुँचती है सन 1870 के दशक में ओखला में एक बराज बनाय गया था सन 1874 में बराज से आगरा कैनाल निकाली गई जो हर्याना के फरीदाबाद उत्तर प्रदेश के मथुरा और आगरा जिले की सिचाई करती है बराज के कारण यमुना में रेत के भंडार देखे जा सकते है यहां से यमुना कालिंदी कुझ की ओर बढ़ती है सन 1960 के दशक में कालिंदी कुझ नामा के एक और बराज बनाये गया समझे? यहां से गुर्गाओं कनाल निकाली गई जिससे हर्याना के फरीदाबाद, गुर्गाओं और राजिस्थान के भरतपुर जिले की सिचाई होती है कालिंदी बराज से यमुना दोबारा हर्याना में प्रवेश करती है पहला नगर फरीदाबाद, नदी के पश्चिम में बसा है जिससे बाबा शेख फरीद ने बसाया था बाबा शेख फरीद? आज फरीदाबाद एक बड़ा ओद्योगिक नकर है बल्लबगढ दूसरा ओद्योगिक शहर है दोनों शहर लगभग मिल गाए है अच्छा अच्छा अब यमुना धीरे धीरे मत्वरा पहुंशती है मत्वरा के साथ पुराने रिष्टों को याद करती है और मन ही मन कहती है मत्वरा नगरी के वासी मुझे आदर के साथ देखते है क्योंकि मेरा कृष्ण भक्त कवियों उनके पदों छंदों से गहरा संबंध है मैं कालिंदी के रूप में कृष्ण भक्त कवियों के मन में रची बसी थी कितना आकरशन था मुझ में आज इतनी प्रदोशित हो चुकी हूँ कि मेरे पास लोगों का आना तो दूर की बात है लोग नाक बंद करके गुजरते हैं सुभईया जी तुम मुझे बता सकते हो कि मत्वरा में यमुना घाट के साथ कौन-कौन से मंदिर है हाँ मैं जानता हूँ जैसे द्वारकादीश, ध्रूव मंदिर बेलकुल ठीक, यमुना के तड़ पर लगभग 25 घाट है असकुंडा, विश्राम घाट, स्वामी घाट, धुरूव घाट वगएरा वगएरा यहां हर समय शर्द्धालूओं के भीड लगी रहती है तुम तो जानते ही हो सुबईया के मथुरा भारत का प्राचीन एवं धार्मिक नगर है इसका विवरण प्राचीन ग्रंथों में कई जगहों पर मिलता है मथुरा को श्रे क्रश्ण की जन्मस्थली माना जाता है और इसकी कहानी तो सभी न सुनी होगी क्रश्ण भक्ति यमुना के आसपास ब्रज क्षेत्र में विकसित हुई क्रश्ण भक्ति यहीं से भारत के दूसरे भागों में फली फूली जैसे हर्याना, राजस्थान, गुजरात आदि क्रश्ण भक्ति को फैलाने का माध्यम बनी ब्रज भाषा भाई ब्रज भाषा बहुती मधुर और मिठास लिये हुए है हाँ, ब्रज प्रदेश में ही क्रश्ण से जुड़े प्रसंग, नंद गाओं, बरसाने में आज भी देखे सुने जा सकते हैं मतुरा का हिंदू जैन और बहुत धर्मों से गहरा संबंध रहा है चीनी यात्री फह्यान यहां बहुत धर्म की जानकारी लेने आये थे जैन मत के 84 वें तीर्थंकर भी मतुरा से संबंध रखते हैं 84 तीर्थंकर के नाम से एक बड़ा मंदिर है लोग दूर दूर से मंदिर के दर्शन करने आते हैं अच्छा मैं तुम्हें बता दूँ यहां मध्यकाल का एक बहुत बड़ा संग्रहला है संग्रहला है? जो देखने लाएख है अच्छा गैरिसन नामक पुरा तत्व विद ने मतुरा के आसपास के क्षेत्रों में खुदाई की खुदाई के समय जैन और बहुत धर्म से संबंधित मूर्तियां और शिला लेख मिले ये सभी म्यूजियम में देखे जा सकते हैं अरे वाह मतुरा एक धार्मिक एवं भारतिय संस्कृती की धरोहर का जीता जाक्ता नगर है तुम मालूम है पासी में यहां एक तेल शोधा कारखना है जे है कच्चा तेल पाइप के दौरा गुजरात के कांडला बंदरगाह से आता है कांडला बंदरगाह से यमुना अब मतुरा से अलविदा कहती हुई धीरे धीरे आगे बढ़ती है दक्षिन पूर्ज दिशा में बहती हुई यह आगरा पहुँचती है आगरा भी यमुना नदी के उत्तर में बसा है आगरा जीटी रोड और रेल मार्गों से जुड़ा हुआ है यह नगर पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एक बड़ा ओद्योगिक एवं वानिज केंद्र है आगरा में कपास, कपड़ा, दरी, चमडे और जूते के कई कारखाने है मैं तुमें बता दूँ, आगरा मध्धकाल में एक विशेश नगर था वो कैसे? सुनो, सोलवें शताब्दी से सतरवें शताब्दी तक ये मुगलों की राजधानी था अच्छा बाश्चा अकबर ने आगरा को अपनी राजधानी बनाया सन 1564 से 1575 में यमुना के किनारे लाल किला बनाया गया अच्छा किले में ही शाह जहां ने मोती मस्जिद बनवाई यमुना के किनारे पर शाह जहां ने बेगमम ताज महल की याद में ताज महल बनवाया हाँ, यह तो मैं जानता हूँ लाल-किला और ताज-महल दोनों यमुना के किनारे पर हैं ताज-महल संसार की सुन्दर तम इमारतों में से एक है विश्व के आश्चरो में इसकी गिंती की जाती है मख़बरों में सबसे खूबसूरत गुला कार गुमबद ताज-महल में देखा जा सकता है आगरा में यमुना की हालत में कोई बद्लाव नहीं आया शहर का गंदा पानी यहां भी यमुना में गिरता है यमुना मैली कुचैली हालत में ही आगे बढ़ती है आगरे से निकल कर यमुना दक्षिन पूर्व दिशा में बहती है रास्ते में एक और इटावा और एया उत्तर प्रदेश के जिले हैं दूसरी और मुरैना भेंड मध्य प्रदेश के जिले हैं जो बीहर के ख्षेत्र है मुरैना भेंड में भूमी का कटाओ बहत है यमुना इन्ही गहरे खड़ों से होकर बहती है दाहिनी ओर से चंबन लदी गहरे खड़ों से बहती हुई यमुना की ओर आती है कुछ दूरी तक दोनों समानांतर पूर्व की ओर बहती है इटावा जिले में साहन नाम के स्थान पर चंबन लदी यमुना में मिलती है इसे क्या कहते हैं मालूम है इसे जरुब संगम कहते हैं संगम बिल्कु ठीक है तुमने और कई मंदिर हैं यहां पर सुभईय तुमने ध्यान दिया होगा कि यहां यमुना का पानी पहले से कुछ साफ दिखाई पड़ता है साहन से यमुना कालपी पहुँचती है ये एक एतियासिक स्थान है कालपी में जहासी की रानी लक्ष्मी बाई ने वीरगती प्राप्त की थी आगे चल कर हमीरपूर में बेतवा नदी यमुना में मिलती है बेतवा नदी मध्यप्रदेश की पंचमणी की पहाड़ियों से निकलती है यमुना बांदा और फतेपूर से बहती हुई मौँ पहुचती है मौँ हत्गरगा उद्द्यो की एक बड़ी नगली है यहाँ गमछे और चादर आदी बनाय जाते है मौँ से यमुना के बहाव की दिशा में अचानक परिवर्तन आता है दक्षिन पूर्ग शित्र में उच भूमियों के कारण वो अब उत्तर पूर्व की दिशा में बहने लगती है यहाँ यमुना का पानी स्वच और हलका नीला दिखाई देता है यमुना अपने आखरी पड़ाओ की और बढ़ती है देखो भई यमुना का सफर अब पूरा होने वाला है धीरे धीरे चलती हुई यमुना प्रयाग में गंगा के साथ मिल जाती है जे हाँ प्रयाग में यमुना और गंगा की धाराएं अलग-अलग दिखाई देती है यमुना की श्यामल धारा है जे गंगा की मटमैली और उज्वल जब दोनों एक दूसरे से मिलती है तो ऐसा प्रतित होता है मानों दो बहने मिल रही है सच मुच गंगा और यमुना दोनों सहुदरा है जोके दोनों का जन्म हिमाले की परदत श्रंखला में हुआ है जे मैं तुमें बता दूँ के बाश्शा अकबर ने 1583 में यहां यमुना के किनारे एक खिला बनवाया और शेहर का नाम रखा अलहबाद जो आज इलहबाद के नाम से जाना जाता है गंगा यमुना का संगम बाहरी आक्रमन कारियों से सुरक्षा प्रदान कर सकता था सुबईया प्रयाग का धार्मेक और वानिजिक महत्व बहुत धर्म के दस्तावेजों और अशोक के शिला लेखों में भी मिलता है प्रयाग में दिसंबर जन्वरी के माह में माघ मिला लगता है दूर दूर से लोग स्नान करने आते हैं बारह साल के बाद संगम पर माहकुम्भ का मिला लगता है और यहां के आम और अमरूद बहुत ही स्वादेश्ट होते हैं अमरूद तो मैंने भी खाए हैं खूब काए हैं बहुत मीठे होते हैं इलाहबाद गान ट्रंक रोड वा रेलवे से जुड़ा हुआ है सन 1857 में इलाहबाद युनिवर्सिटी की स्थापना की गई और साथ ही राजनेतिक चेतना का केंद्र भी रहा है भई हमारी यात्रा यहीं पर अब समाप्त होती है और इस यात्रा में यमुना कदम कदम पर हमारे साथ रही है एक हमसफर की तरह जी आप भी हमारी और यमुना की इस दास्तान में शरीख रहे हैं यमुना अलविदा कहने से पहले आप से कुछ कहना चाहती है 900 किलो मिटर लंबी यात्रा के बाद प्रयाग है मेरा विश्राम स्थल इस यात्रा में सामराज्यों के उतार चड़हाव देखे कितनी संस्कृतियों को पनपते, फलते, फूलते देखा आज मेरा अस्तित्व ही संकट में है अगली प्युड़ी को आप मुझे किस रूप में सौपना चाहते हैं निर्ने आप करें तो ये थी मेरी और सुबया के स्मृतियां यमुना के साथ साथ चलते हुए डैली के ये पन्ने रोमांचित भी करते हैं और चिंतित भी एक नदी जो लगभग हजार किलोमीटर तक जन जीवन, संस्कृति और समाज की पोशक रही वही नदी आज शहरी करण और द्योगी करण और जन संख्या के दबाब का बोज उठा रही है जरा सूचिए कि उसके प्रती हमारा कोई करतव नहीं है यमुना भागजार अभी आप सुन रहे थे ये कारिक्रम आलेक एवं विशे संयोजन अक्तर हुसैन, आलेक परामर्ष डॉक्टर माधवी कुमार, कलाकार नीरज शर्मा, प्रवीन शर्मा और राजिश्री त्रीवेदी भन्यंकन दीपक पांडे, तक्नीकी निर्देशन सतीश लाडे, निर्मान सहयोग दाव दयाल चतुर्वेदी तथा निर्मान एवं प्रस्तुती अजीत होरो लाडे, वेश्ड़क पांडे, ये झाव अर्मा ये लाडे, झाव जाव दे विएर वाडे, तक्नीकी तो प्रस्तुती अजीत होरो